Friends, welcome back Old Book ACAD. Today we will discuss another chapter of Business Studies, class 11. Chapter name is Internal Trade. So let's get started. First of all, we will know about businesses. तो सबसे पहले हम व्यापार के बारे में जानेंगे, व्यापार क्या होता है। तो व्यापार लाभ प्राप्ति के उद्देश्य से वस्तुओं के क्रय विक्रय की प्रक्रिया को व्यापार कहा जाता है। तो आप सभी को पता है कि जो हम क्या करते हैं, लाभ प्राप्ति के लिए जो भी हम एक्टिविटीज़ परफॉर्म करते हैं रेगुलर बेसिस पे करते हैं, जिसमें हम बिजी रहते हैं और जिसमें हमारा मोटिव भी क्या होता है, अर्निंग करना होता है, तो उसे हम क्या कहते हैं, व्यापार कहते हैं, मतलब बिजनेस कहते हैं। फिर है आंतरिक व्यापार। तो व्यापार तो आप सब समझते हैं क्योंकि हम पढ़ते आ रहे हैं, यहाँ तक हम एट चैप्टर डिस्कस कर चुके हैं, नाइन चैप्टर है हमारा, इसके बाद लास्ट चैप्टर रह जाएगा हमारा 11th क्लास की Business studies का। तो यहाँ पे हम इतना कुछ पढ़ चुके हैं कि व्यापार क्या होता है, किस तरीके से हम वहाँ एक्टिविटीज़ करते हैं, तो वो यहाँ डिस्कस करने की ज़रूरत नहीं है। तो आंतरिक व्यापार हम समझ लेते हैं कि जब वस्तु एवं सेवाओं का क्रय विक्रय एक ही देश की सीमाओं के अंदर किया जाता है तो इसे आंतरिक व्यापार कहते हैं। मतलब किसी एक कंट्री की जो जियोग्राफिकल जो रेंज होती है, जो हम कह रहे हैं एक भौगोलिक जो एरिया होता है, ठीक है, उसके अंदर अंदर जो हम व्यापार करते हैं वो हमारा क्या होता है, आंतरिक व्यापार कहलाता है। मतलब एक बॉर्डर जो होता है ना, किसी भी देश का जो बॉर्डर, उसके अंदर अंदर जो हम अपना बिजनेस कर रहे हैं तो वो आंतरिक व्यापार कहलाएगा, ठीक है। तो वही यहाँ पे कहने की बात, समझाने की बात की जा रही है आपको, किसी भी देश की जो सीमा के अंदर रह करके। तो आंतरिक व्यापार की विशेषताएं क्या होती हैं, कोई सीमा शुल्क नहीं लगाया जाता। आंतरिक व्यापार पर कोई भी सीमा शुल्क नहीं लगाया जाता है। वस्तु का स्वतंत्र आना जाना होता है। देश की सरकारी मुद्रा में भुगतान, तो क्या क्या होगी, कोई सीमा शुल्क नहीं होगा इस पर, वस्तुओं की स्वतंत्र आना जाना होगा, ठीक है। देश की सरकारी मुद्रा में भुगतान, जो देश की मुद्रा उसी में भुगतान करेंगे, वो सारे एक ही देश के वहाँ पे होंगे, परचेजर भी और सेलर भी। आंतरिक व्यापार को दो भागों में बांटा जा सकता है। आंतरिक व्यापार को हम दो भागों में बांट सकते हैं, थोक व्यापार, फुटकर व्यापार। थोक व्यापार आप जानते ही हो, होलसेलर जिसे हम बोलते थे, फुटकर रिटेलर जिसे हम बोलते थे, तो ये हम पीछे पढ़ चुके हैं। चलिए देख लेते हैं क्या है थोक व्यापार। पुनः विक्रय अथवा मध्यवर्ती प्रयोग के लिए बड़ी मात्रा में वस्तु एवं सेवाओं के क्रय विक्रय को थोक व्यापार कहा जाता है। तो थोक व्यापार को, जो थोक व्यापारी क्या होते थे, वो बड़ी मात्रा में ये जो प्रोड्यूसर जो प्रोडक्ट को प्रोड्यूस कर रहे हैं उनसे वो बड़ी मात्रा में प्रोडक्ट को खरीदते हैं और फिर क्या है, वो फुटकर व्यापारी को छोटे छोटे उसमें दे सेल करते हैं। मतलब वो जो फुटकर व्यापारी होते हैं उन्हें छोटा छोटा, मतलब थोड़े थोड़े माल में थोड़ा थोड़ा माल बेचते हैं, ठीक है, या फुटकर व्यापारी उनसे थोड़ा थोड़ा माल खरीद कर ले जाते हैं। तो थोक व्यापारी क्या करते हैं, अगर हम बात करें थोक व्यापारी के जो प्रोड्यूसर हैं उनके और जो रिटेलर हैं उनके बीच की क्या होते हैं, एक कड़ी होते हैं, ठीक है।
ये क्या करते हैं, इनके पास गोडाउन्स होते हैं, वहाँ से माल परचेज करा, ठीक है, उनकी हेल्प हो गई कि उन्हें भाई जो उनका था, जो जैसे बोलते हैं हम, जो उन्होंने उसमें इन्वेस्टमेंट करा था वो पैसा उन्हें मिल गया, ठीक है, वो पुनः न्यू प्रोडक्शन शुरू कर देंगे। और ये क्या है, इन्होंने अपना गोडाउन में लाके माल को सेव करके रख लिया, तो वो गोडाउन जो उनका टेंशन थी उससे ही बच जाते हैं। और जो रिटेलर होते हैं वो क्या कि अब उन्हें क्या है, यहाँ से थोड़ी थोड़ी मात्रा में माल ले सकते हैं। और थोक व्यापारियों की एक खासियत होती है कि ये थोक व्यापारी जो होते हैं ज़्यादातर एक दो यूनिट में ही व्यापार करते हैं, मतलब ज़्यादा वेरिएशन इनके पास नहीं होंगे, ठीक है, किसी दो चार तीन चार वेरिएशन के ही थोक व्यापारी होते हैं, ठीक है। थोक व्यापारी विशेषताएं, निर्माताओं से बड़ी मात्रा में वस्तुओं का क्रय, निर्माताओं से जो मैंने कहा प्रोड्यूसर से जो क्या है बड़ी मात्रा में वस्तुओं का क्रय करते हैं। विशेष वस्तुओं में व्यापार, और विशेष मतलब ये है ना यूनिट बाय कि भाई विशेष वस्तुओं में ही व्यापार करेंगे, ये नहीं बहुत सारी, जैसे रिटेलर के पास बहुत सारी होती हैं वेरिएंट्स, ऐसे इनके पास नहीं होंगे। वस्तुओं को छोटी छोटी मात्रा में फुटकर व्यापारी को बेचते हैं, वस्तुओं को या छोटी छोटी मात्रा में जो फुटकर व्यापारी थे उन्हें बेचते हैं। निर्माता एवं फुटकर व्यापारियों के बीच महत्वपूर्ण कड़ी, और ये निर्माता और फुटकर व्यापारियों के बीच की एक बहुत ही महत्वपूर्ण कड़ी का काम करते हैं। थोक व्यापारियों की निर्माताओं को सेवाएं, अब थोक व्यापारी जो होते हैं उनकी निर्माताओं को क्या सेवाएं होती हैं, तो थोक व्यापारी निर्माताओं से भारी मात्रा में वस्तुएं खरीदते हैं। थोक व्यापारी जो होते हैं ना निर्माताओं से, तुम पता है बड़ी मात्रा में ही खरीदे जाते हैं, ठीक है। अगर आप थोक में कोई भी व्यापार कर रहे हो तो बड़ी मात्रा में ही आपको प्रोडक्ट खरीदने पड़ते हैं, जिसके कारण निर्माता बड़े पैमाने पर उत्पादन करते हैं या कर सकते हैं। भाई इन्हीं के कारण बड़े पैमाने पर उत्पादन कर पाते हैं, वरना वो कहाँ रखेंगे अपने पास इतना ज़्यादा उत्पादन करने वाले, जिससे उन्हें बड़े पैमाने के लाभ प्राप्त होते हैं, ठीक है। जो व्यापारी होते हैं, जो निर्माता होते हैं, भाई बड़े पैमाने पर करते हैं और ये बड़े पैमाने पर उनसे खरीद लेते हैं, जिससे उन्हें बड़े पैमाने पर लाभ प्राप्त होते हैं। थोक व्यापारी वस्तुओं का क्रय विक्रय अपने नाम से करते हैं। थोक व्यापारी जो होते हैं वस्तुओं का क्रय विक्रय अपने नाम से करते हैं तथा विभिन्न जोखिम जैसे कीमतों में कमी, चोरी, खराब होने की संभावना आदि वहन करते हैं। तो इस जो क्या चोरी, कमी, खराब होना की जो संभावना रहती है उससे कौन लोग बच जाते हैं, जो प्रोड्यूसर होते हैं वो बच जाते हैं, क्योंकि उनके पास उन्हें स्टॉक करने की जरूरत नहीं होती। इधर उन्होंने प्रोड्यूस करा और इधर माल जो थोक व्यापारी होते हैं वो उनसे खरीद लेते हैं। तो थोक व्यापारी निर्माताओं से नगद क्रय करते हैं। अब थोक व्यापारी जो होते हैं निर्माताओं से तो नगद क्रय करते हैं, लेकिन जो रिटेलर होते हैं उन्हें वो उधार भी दे देते हैं। तो जो ये नगद उनसे क्रय कर रहे हैं तो उन्हें क्या वित्तीय सहायता प्रदान कर रहे हैं कि नहीं, जो प्रोड्यूसर होते हैं, जो क्या कर रहे हैं निर्माता होते हैं, जो निर्माण निर्माण करते हैं वस्तुओं का। थोक व्यापारी निर्माताओं के ग्राहकों की रुचि, बाजार की स्थिति आदि के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी देते हैं। थोक व्यापारी और क्या करते हैं, जो निर्माता होते हैं, जो निर्माणी कंपनियां होती हैं, उन्हें क्या ग्राहकों की रुचि, मतलब एक तरीके से ये क्या करते हैं, मार्केट अनुसंधान कर रहे होते हैं, मतलब क्या होते हैं रिसर्च कर रहे होते हैं। भाई कस्टमर आ रहा है या भाई रिटेलर, रिटेलर ने क्या कस्टमर का फीडबैक लिया, उसने क्या करा थोक व्यापारी के पास गया, बोला भाई ये प्रोडक्ट नहीं चल रहा है, ठीक है, तो आगे से मैं तो लूँगा नहीं। अब उसके पास ये मैसेज, उसके पास ये इन्फॉर्मेशन की उसने कहाँ निर्माताओं को पहुंचा दी कि भाई आपका ये प्रोडक्ट में कमी है या फिर इसे और इम्प्रूव करो या फिर ये मार्केट में नहीं चल रहा है, तो उसमें या फिर कुछ नया करेंगे या फिर उसे बंद करेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से क्या होता है, ये कंटिन्यूसली चलता रहता है, ठीक है। ग्राहकों की रुचि के अकॉर्डिंग ही क्या करना पड़ता है, जो निर्माता होते हैं उन्हें चीज़ों को, वस्तुओं को बनाना पड़ता है, अन्यथा क्या होगा, लॉस उठाएंगे, ठीक है, जब कस्टमर खरीदेगा नहीं। तो ये थोक व्यापारी निर्माताओं को ग्राहकों की रुचि, बाजार की स्थिति आदि के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी देते रहते हैं। थोक व्यापारी फुटकर व्यापारियों को वस्तुएं बेचते हैं। अब थोक व्यापारी फुटकर व्यापारियों को वस्तु बेचते हैं, ये सभी को पता है, जो उन्हें उपभोक्ताओं को बेचते हैं। और फुटकर व्यापारी कहते हैं उपभोक्ताओं को बेचते हैं। भाई देखो, थोक व्यापारी तो ट्रकों से माल लेते हैं, फुटकर व्यापारी क्या होते हैं भाई, उन्होंने चार पांच पेटियां ले ली। अब उपभोक्ता जो होंगे वो क्या भाई, किसी ने भाई उन्होंने चार पांच साबुन मतलब जो शॉप होते हैं या कुछ भी है, ठीक है, उन्होंने उसकी पेटी ले ली। अब उसके बाद में क्या है, कस्टमर आया तो वो तो ये कह-, कहेगा नहीं दस बीस दे दो भाई, वो तो कहेगा एक या दो, ठीक है। तो उन्हें वो क्या एक छोटी छोटी क्वांटिटी में उन्हें क्या है, उन्हें पर यूनिट के हिसाब से उपभोक्ताओं को बेचते हैं। तो वे निर्माता, निर्माताओं, निर्माताओं को विपणन क्रियाओं के भार से मुक्त कर देते हैं, ठीक है। तो ये जो है थोक व्यापारी और फुटकर व्यापारी क्या है, जो निर्माता हैं उन्हें क्या मार्केटिंग की क्रियाओं से मुक्त कर देते हैं। जो मार्केटिंग वगैरह कौन थोक व्यापारी ज़्यादातर करते हैं और बाकी रिटेलर भी करते हैं, ठीक है। मेन जो होता है थोक व्यापारी, थोक व्यापारी माल को बड़ी मात्रा में खरीद कर अपने गोदामों में रख लेते हैं, निर्माता को संग्रह की आवश्यकता नहीं होती। तो इस कारण क्या है, ये खरीद कर रख लेते हैं, निर्माता को संग्रह की आवश्यकता ही नहीं होती, इससे वो बच जाते हैं। थोक विक्रेता माल का उत्पादन होते ही उसे खरीद लेते हैं और थोक व्यापारी जो होते हैं माल का जैसे उत्पादन होता है वो खरीदते हैं और ऑर्डर पे भी देते हैं, भाई कितना माल मुझे चाहिए तो वो उसी हिसाब से माल बनाते हैं, जो निर्माणी कंपनी होती हैं, और ये तुरंत उसे खरीदते हैं। इस प्रकार थोक विक्रेता उत्पादन की निरंतरता में सहायता हो-, होते हैं, सहायता, सहायता, सहायता करते हैं। और जो थोक व्यापारी होते हैं, इसलिए जो उत्पादन की जो निरंतरता है उसमें बहुत महत्वपूर्ण अपना क्या है भूमिका निभाते हैं। थोक व्यापारी का उत्पादों, उत्पादकों की बड़ी मात्रा में वस्तुओं के आ-, आदेश देने का उत्पादन का बड़ा पैमाना बढ़ जाता है। यानी थोक व्यापारी जो होते हैं उत्पादकों को बड़ी मात्रा में वस्तु का आदेश देने का उत्पादन का पैमाना भी बढ़ जाता है, क्योंकि बड़ी मात्रा में खरीदते हैं तो वो ऑर्डर भी कैसे देंगे, बड़ी मात्रा में ही देंगे। थोक व्यापारियों की फुटकर व्यापारियों की सेवा। अब थोक व्यापारी अभी तक हमने क्या निर्माणी निर्माताओं के लिए बात कर रहे थे, अब थोक व्यापारियों की जो फुटकर व्यापारियों की सेवाएं क्या हैं वो हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। थोक व्यापारी फुटकर व्यापारी को विभिन्न उत्पादों की वस्तुओं को उपलब्ध कराते हैं जो उन्हें उपभोक्ताओं को बेचते हैं। तो थोक व्यापारी क्या है, फुटकर व्यापारी को छोटी छोटी मात्रा में मतलब चीज़ों को उपलब्ध कराएंगे जो वो क्या है उप-, उपभोक्ताओं को बेचते हैं। भाई अब हम लोग उपभोक्ता हैं तो हम ऐसा तो है नहीं कि जो निर्माता सीधे उसके पास जाएंगे या थोक व्यापारी के पास जाएंगे, ठीक है, क्योंकि वो तो फुटकर में चीज़ें बेच नहीं रहा। तो हमारे नियरेस्ट, हमारे पास नियरेस्ट जो होते हैं वो क्या होते हैं, किराना स्टोर, जो जनरल स्टोर होते हैं, वही रिटेलर शॉप होती हैं और वहीं से हम छोटी-छोटी मात्रा में चीज़ों को अपनी ज़रूरत के अकॉर्डिंग परचेज करते हैं। तो ये मतलब उपभोक्ताओं को क्या है, लास्ट जिसे कहते हैं डिस्ट्रीब्यूशन चैनल होता है, ठीक है, जो कि क्या है कि उपभोक्ताओं तक चीज़ें पहुंचाने का काम करता है। थोक व्यापारी विज्ञापन तथा अन्य विक्रय संवर्धन क्रियाओं के माध्यम से उपभोक्ताओं को वस्तु क्रय करने के लिए प्रेरित करते हैं। थोक व्यापारी जो होते हैं विज्ञापन, विज्ञापन मतलब मार्केटिंग करते हैं, अन्य विक्रय संवर्धन क्रियाएं करते हैं, भाई ये क्या कर सकते हैं मतलब, ठीक है, वो माध्यम से क्या उपभोक्ताओं को वस्तु क्रय करने के लिए अट्रैक्ट करते हैं, प्रेरित करते हैं। अतः वे फुटकर व्यापारियों को विपणन में सहायता करते हैं। मतलब अगर डायरेक्टली बात की जाए तो ये फुटकर व्यापारियों की हेल्प करते हैं, ठीक है, मार्केटिंग में। थोक व्यापारी द्वारा, क्योंकि आपको पता है जब तक आपको किसी प्रोडक्ट के बारे में पता नहीं लगेगा आप कैसे मांगोगे शॉप पे जाके, क्या कहोगे। आपको जब प्रोडक्ट के बारे में नॉलेज हो जाती है, अच्छा मार्केट में ये प्रोडक्ट नया आता है, तब आप उसके नाम से जाके मांगते हो, जब आप उसके बारे में जान जाते हो, ठीक है। तो इसलिए मार्केटिंग बहुत ज़रूरी और वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट होता है बिजनेस का। थोक व्यापारी द्वारा फुटकर व्यापारी को उधार की सुविधाएं दी जाती हैं। थोक व्यापारी जो होते हैं फुटकर व्यापारी उधार की सुविधा देते हैं कि भाई उन्होंने क्या करा कि आधा पैसा दे गए और उन्होंने जो माल लेके गए आधा जब बिक जाएगा तब वो दे देंगे, मतलब उनका ऐसा ही साइकिल चलता है, ठीक है। तो ये थोक व्यापारी क्या एक तरीके से फुटकर व्यापारियों को हेल्प भी करते हैं उधार सुविधा की दे करके। तो थोक व्यापारी फुटकर व्यापारी को छोटी छोटी मात्राओं में वस्तुएं बेचते हैं। थोक व्यापारी जो होते हैं फुटकर व्यापारी को छोटी छोटी मात्राओं में वस्तुएं बेचते हैं। अतः फुटकर व्यापारी को मूल्य में गिरावट, जो फुटकर व्यापारी होते हैं मूल्य में गिरावट, संग्रह, सीजन आदि से होने वाले नुकसान का जोखिम नहीं उठाना पड़ता। तो थोक व्यापारी जो होते हैं भाई अब बड़ी मात्रा में माल खरीदो, आने जाने में चीज़ें टूटती फूटती या खराब भी होती हैं। तो फुटकर व्यापारी क्या है और जो इससे बच जाते हैं, क्योंकि मूल्य में गिरावट भी थोक व्यापारी ने अगर इकट्ठा माल खरीद रखा है तो हो सकता है अगर मूल्य में गिरावट आ गई तो वो कौन नुकसान झेलेगा, थोक व्यापारी। तो फुटकर व्यापारी इन सब चीज़ों से बच जाते हैं, मूल्य में गिरावट, संग्रहण, छीजन आदि होने वाला नुकसान जो होता है उस जोखिम से बच जाते हैं। थोक व्यापारी अपने विशिष्ट ज्ञान के द्वारा फुटकर व्यापारी को नए उत्पादों, उनकी उपयोगिता, गुणवत्ता, मूल्य आदि संबंधी सूचनाएं प्रदान करते हैं। थोक व्यापारी अपने एक्सपीरियंस या विशिष्टता के ज्ञान के आधार पर या फुटकर व्यापारी नए उत्पादों की उपयोगिता, गुणवत्ता, मूल्य आदि संबंधी सूचनाएं प्रदान करते हैं कि ये प्रोडक्ट चलेगा नहीं चलेगा, ये सारी चीज़ें। फुटकर व्यापार थोक विक्रेताओं से बड़ी मात्रा में माल का क्रय कर के उन्हें अंतिम उपभोक्ताओं को थोड़ी थोड़ी मात्रा में बेचने को फुटकर व्यापार कहा जाता है। ये सभी जानते हैं, किसी को बताने की जरूरत नहीं है कि फुटकर व्यापारी कौन होते हैं, ठीक है। जो हमारे आसपास की जो शॉप्स होती हैं जिनसे हम क्या भाई दूध वगैरह, ये पैकेट वगैरह और जो बिस्किट वगैरह लेकर के आते हैं, डेली जो नीड्स की हमारी प्रोडक्ट हैं, कंज्यूमर प्रोडक्ट हैं, वो हम लेकर के आते हैं, तो वो क्या है हमारे फुटकर व्यापारी हैं, ठीक है। तो फुटकर व्यापार की विशेषताएं क्या है? थोक विक्रेताओं से विभिन्न वस्तुएं क्रय करना, थोक विक्रेताओं से विभिन्न वस्तुएं क्रय करना, अलग अलग थोक व्यापारी होंगे, ठीक है, उनसे चीज़ों के कलेक्ट करना अपने स्टोर के, के लिए, ठीक है। अनेक वस्तुओं में व्यापार करना, ये अनेक वस्तुओं में व्यापार करते हैं, थोड़ी थोड़ी मात्रा में उपभोक्ताओं को वस्तुएं बेचना, थोड़ी थोड़ी मात्रा में उपभोक्ताओं को वस्तुएं बेचना। भाई आप जाते हो ये थोड़ी एक पेटी दे दो, आप क्या करते हो, एक टूथपेस्ट दे दो, एक बिस्किट का पैकेट दे दो, इस ढंग से खरीदते हो। तो मध्यस्थों की श्रृंखला की अंतिम, और ये मध्यस्थों की श्रृंखला की अंतिम कड़ी कहलाती है।
फुटकर व्यापारियों के उत्पादकों, क्या फुटकर व्यापारी जो होते हैं उनके उत्पादकों एवं थोक विक्रेताओं को सेवाएं। फुटकर व्यापारी उत्पादकों थोक विक्रेताओं को सेवाएं क्या हैं? फुटकर व्यापारियों की उत्पादकों एवं थोक विक्रेताओं को, तो फुटकर व्यापारी उत्पादकों एवं थोक विक्रेताओं के उत्पादकों को अंतिम उपभोक्ताओं तक उपलब्ध कराते हैं। तो जो फुटकर व्यापारी होते हैं वो उत्पादकों एवं विक्रेताओं के जो अंतिम उपभोक्ताओं को उपलब्ध कराते हैं। उनके उत्पाद जो हैं वो किसे अंतिम उपभोक्ता को, हम हो गए कंज्यूमर, हम उसे यूज करते हैं, तो वहाँ तक उपलब्ध कराने का काम किसका होता है? फुटकर व्यापारी। फुटकर व्यापारी उत्पादकों एवं थोक विक्रेताओं को ग्रह ग्राहक की रुचि, पसंद एवं रुझानों में अवगत कराते हैं। तो वो फुटकर व्यापारी होते हैं जो डायरेक्ट किससे कस्टमर से इंटरेक्ट करते हैं, तो वो उनकी रुचि, पसंद, रुझानों के बारे में बहुत अच्छे से क्या कर सकते हैं, जान सकते हैं। तो वो किसे ये सूचना किसे देते हैं? फुटकर वो थोक व्यापारी, और थोक व्यापारी किसे देता है? जो क्या है निर्माण कंपनी है उसके लिए। और फुटकर व्यापारी उपभोक्ताओं को छोटी छोटी मात्राओं में माल बेचता है। जो फुटकर व्यापारी होता है उपभोक्ताओं को छोटी छोटी मात्राओं में माल बेचते हैं, जिससे निर्माता एवं थोक विक्रेता व्यक्तिगत विक्रय के भार से मुक्त हो जाते हैं। भाई अब जो थोक व्यापारी और जो निर्माणी व्यक्ति है तो वो क्या है, इस भार से मुक्त हो जाते हैं, क्योंकि ये फुटकर व्यापारी थोड़ी थोड़ी मात्रा में क्या है प्रोडक्ट को बेच रहा है। अन्य महत्वपूर्ण क्रियाओं पर ध्यान केंद्रित कर सकते हैं, इसलिए वो क्या अन्य महत्वपूर्ण जो क्रिया होती है उन पर ध्यान केंद्रित कर सकते हैं। तो फुटकर व्यापारी विभिन्न विधियों का प्रयोग करके वस्तुओं के संवर्धन में सहायता करते हैं। जो फुटकर व्यापारी विभिन्न विधियों का प्रयोग करते हैं किसी लिए, मार्केटिंग के लिए। फुटकर व्यापारी उत्पादकों को बड़े पैमाने पर उत्पादन करने में सहायता करते हैं, जिससे उन्हें बड़े पैमाने की बचत प्राप्त हो। फुटकर व्यापारी जो होते हैं उत्पादकों को बड़े पैमाने पर किस तरीके से हेल्प करते हैं कि भाई वो जो माल होता है अलग अलग तरीके के माल क्या है खरीद करके अपने स्टोर पे क्या है कस्टमरों को, जो कंज्यूमर है उन्हें प्रोवाइड कराते हैं। तो इससे क्या जो थोक व्यापारी और जो उत्पादक हैं उनके लिए ये हेल्प करते हैं। फुटकर व्यापारी के उपभोक्ताओं को सेवा। अब फुटकर व्यापारी के उपभोक्ताओं को सेवाएं क्या है? फुटकर व्यापारी उपभोक्ताओं को विभिन्न वस्तुएं नियमित रूप से उपलब्ध कराते हैं। तो फुटकर व्यापारी जो होते हैं उपभोक्ताओं को वस्तु नियमित रूप से उपलब्ध कराते हैं। तो आप देखो ना, सुबह डेली आपको क्या इकट्ठी तो ला के नहीं रख सकते ना, डेली दूध की थैली सुबह लेने जा रहे हो या डेली आपको थोड़ी थोड़ी चीज़ें लेने जाते हो, तो ये फुटकर व्यापारी क्या होते हैं उपभोक्ताओं को डेली रूटीन की जो नीड्स की जो प्रोडक्ट होते हैं उनमें क्या है नियमित रूप से उपलब्ध कराते हैं। तो उनके द्वारा उपभोक्ताओं को नए उत्पादों की सूचना दी जाती है और उनके ही द्वारा उपभोक्ताओं को नए प्रोडक्ट के बारे में भी बताया जाता है। उनके द्वारा विभिन्न किस्म की वस्तुएं उपलब्ध कराई जाती हैं। ये क्या है विभिन्न तरीके की वस्तुएं रखते हैं अपनी स्टोर पे, इसलिए क्या विभिन्न तरीके की वस्तुएं उपलब्ध कराई जाती हैं, जिससे ग्राहकों को चयन के अधिक अधिक अवसर मिलते हैं। इनके द्वारा ग्राहकों को बिक्री के बाद की विभिन्न सेवाएं भी उपलब्ध कराई जाती हैं। अब ग्राहकों को हमने माल बेच दिया, उसके बाद भी क्या है उन्हें और जो सुविधाएं हैं वो भी उपलब्ध कराई जाती हैं, जैसे सर्विसिंग वगैरह ये सारी। अगर कोई आप इलेक्ट्रॉनिक आइटम वगैरह बेच रहे हो तो भाई सर्विसिंग वगैरह की भी सुविधा बेचने के बाद, जैसे घर पर सुपुर्दगी ग्राहकों की ओर से ध्यान देना आदि, जैसे आप जानते हो होम डिलीवरी जो कराते हैं तो वो सारी सुविधाएं दी जाती हैं।
इनके द्वारा ग्राहकों को उधार की सुविधा भी दी जाती है। उनके द्वारा ग्राहकों को उधार की सुविधा भी दी होता है ना कि आप मंथली आते हो तो आप मंथली आप क्या करोगे भाई, पूरे महीना आप सामान खरीदते रहते हो और महीने पर जाकर पेमेंट करते थे, तो उधार की सुविधा भी देते हैं जिससे उपभोक्ता अधिक खरीदारी करके अपने जीवन स्तर को ऊंचा उठा सके। ये अधिकांश आवासीय क्षेत्रों के समीप होता है, ये जो हमारे रेजिडेंशियल एरिया होते हैं वहीं आसपास होती हैं, जिससे ग्राहकों को अपनी आवश्यकता की वस्तुओं खरीदना सुविधाजनक हो जाता है। फुटकर व्यापार के प्रकार, फुटकर व्यापार के प्रकार कैसे हैं अब ये हम जान लेते हैं। फुटकर व्यापार बहुत तरीके के होते हैं। तो भ्रमणशील, ठीक है, तो फुटकर व्यापार हमारे कैसे कई तरीके के होते हैं, जिसमें सबसे पहला हमारा भ्रमणशील होता है। भ्रमणशील इटिरेंट रिटेलिंग ट्रेड जो हमारा होता है, भ्रमणशील जिसे हम कहते हैं, ये वे फुटकर व्यापारी हैं जो किसी स्थायी स्थान से व्यापार नहीं करते। मतलब जो भ्रमणशील होते हैं ना, आप देखते हैं फेरी वाले जिन्हें बोलते हैं, वो एक जगह व्यापार नहीं करते, ये अपने सामान को के साथ साथ ग्राहकों की तलाश में गली गली एक स्थान से दूसरे स्थान घूमते रहते हैं। इनकी निम्नलिखित विशेषताएं होती हैं। ये छोटे व्यापारी होते हैं जिनके पास सीमित साधन होते हैं। इनके द्वारा प्रतिदिन उपयोग में आने वाली उपभोक्ता वस्तुओं जैसे फल, सब्जियां आदि व्यापार आदि किया जाता है, जो आप ठेले वगैरह पर खरीदते हो वो इनके द्वारा ग्राहकों को उनके घर पर वस्तुएं उपलब्ध कराएं। इनके द्वारा ग्राहकों भाई आपके देखा गेट पर ही आ जाते हैं बेचने, तो इसी तरीके इनका मुख्य व्यापारिक नियत स्थान नहीं होता है, कोई भी क्या है व्यापारिक स्थान इनका निश्चित नहीं होगा, इसलिए यह माल का स्टॉक मुख्यतः घर पर, तो भाई जाहिर सी बात है, तो माल का स्टॉक माल का स्टॉक कहाँ रखेंगे, घर पर रखेंगे। भारत में निम्नलिखित भ्रमणशील फुटकर व्यापारी, अब फुटकर व्यापारी हमारे कई तरीके होते हैं। फेरी वाले, ठीक है, तो फेरी वाले जिन्हें हम हॉकर्स एंड द पैडलर्स बोलते हैं, ये छोटे व्यापारी होते हैं जो वस्तुओं की साइकिल, हाथ ठेली, साइकिल, रिक्शा अपने सिर पर रखकर जगह जगह घूमकर ग्राहकों के घर जाकर माल का विक्रय करते हैं। इनके द्वारा कम मूल्य वस्तुएं जैसे खिलौना, फल, सब्जियां आदि बेची जाती है। फेरी वालों का मुख्य लाभ उपभोक्ता के लिए सुविधाजनक होता है, ठीक है, क्योंकि आपके घर तक पहुंच जाते हैं, लेकिन भाई ज़्यादा अच्छी क्वालिटी वाली वस्तुएं नहीं मिल पाती, बस यही इसकी डिसएडवांटेज होती है। सर्वाधिक बाजार व्यापारी, अब कह रहे हैं मार्केट ट्रेडर्स क्या हैं, सर्वाधिक बाजार व्यापारी, ये छोटे फुटकर व्यापारी होते हैं जो विभिन्न स्थानों पर निश्चित दिन को दुकान लगाते हैं। जो आपके यहाँ देखते हैं ना बाजार वगैरह लगती है, ठीक है, जैसे मंगल या शनिवार आदि, इनके द्वारा एक ही प्रकार का सामान बेचा जाता है, जैसे खिलौने, क्रॉकरी का सामान आदि है। मुख्यतः कम आय वाले ग्राहकों के लिए माल बेचते हैं, मतलब क्वालिटी ज़्यादा अच्छी नहीं होती है। पटरी विक्रेता, ये छोटे विक्रेता होते हैं जो ऐसे स्थानों पर पाए जाते हैं जहाँ लोगों का भारी आवागमन रहता है, जैसे बस स्टैंड, रेलवे स्टेशन आदि। इनके द्वारा साधारण रूप में उपयोग में आने वाली वस्तुओं को बेचा जाता है, जैसे स्टेशनरी का सामान, समाचार पत्र आदि। ये अपने बिक्री के स्थान को आसानी से नहीं बदलते। तो जैसे आप देखो ना रेलवे स्टेशन हो गया, बस स्टैंड हो गया, यहाँ पे जो नीचे लगा करके माल बेचते हैं, तो ये छोटी छोटी ज़रूरी चीज़ें, हेडफोन हो गए, बैटरी हो गई, मोबाइल कवर हो गई, ये ऐसी चीज़ें बेचते हैं, तो ये वहीं पे निश्चित लगाते हैं, अपना स्थान नहीं बदलते हैं। पटरी विक्रेता बोलते हैं इन्हें।
ठीक है, उसके बाद में आ जाता है सस्ते दर की दुकान। सस्ते दर ये छोटे, मतलब जब हम क्या बोलते हैं चीप जैक्स, चीप जैक्स बोलते हैं, ये छोटे फुटकर विक्रेता होते हैं जिनकी स्वतंत्र स्थायी दुकान होती है। इनके द्वारा उपभोक्ता वस्तुओं में व्यापार किया जाता है तथा यह व्यापार संभावनाओं के आधार पर अपना क्षेत्र बदलते हैं। भाई जहाँ इन्हें लगे संभावना ज़्यादा है वहाँ पे अपना क्षेत्र बदलते हैं। इनका कोई भी, इनका भी क्षेत्र निश्चित नहीं होता, लेकिन हाँ कोई कहीं जहाँ भी लगाते हैं कुछ दिन लगाते हैं उसके बाद में बदल देते हैं। स्थायी फुटकर दुकान, अब स्थायी फुटकर दुकान तो आप जानते ही हैं जो आपके घर के आसपास, ये वह फुटकर विक्रेता होते हैं जिनके विक्रय के लिए स्थायी रूप में संस्थान होते हैं। स्थायी फुटकर विक्रेता की विशेषता अधिक अधिक संसाधन होते हैं। भाई स्थायी होंगे अधिक संसाधन होंगे, विभिन्न वस्तुओं का व्यापार कर सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा माल रख सकते हैं, ग्राहकों में अधिक साख होगी। भाई कोई स्थायी दुकान तो उसकी ज़्यादा साख होती है, ठीक है। आपको कोई चेंज करना पड़ेगा, कल चेंज कर भाग्य तो ऐसे से आप लेना नहीं पसंद करोगे। ग्राहकों को अनेकों सेवाएं देना जैसे गारंटी प्रदान करना, मरम्मत, उधार, बिक्री आदि। आकार के आधार पर स्थायी दुकानदारों को दो प्रकार में बांटा है। छोटे फुटकर विक्रेता, छोटे फुटकर विक्रेता आकार के आधार, साइज के आधार पर छोटे जनरल स्टोर, ये स्थानीय बाजार में आवासीय क्षेत्रों में स्थित होते हैं जिनको उपभोक्ता प्रतिदिन आवश्यकता वाली वस्तुएं बिक्री करते हैं, जैसे स्टेशनरी, परचून दुकान आदि। विशिष्टकृत, विशिष्टीकृत करें कोई विशेष वस्तु, ठीक है, बेचते होंगे, जैसे केवल पुरुषों के वस्त्रों की दुकानें या महिलाओं के पर्स की दुकानें आदि, ठीक है। तो ये विशिष्ट भंडार गृह हो गए। गली में स्टॉल, गली में स्टॉल, ये विक्रेता कहते हैं गली के कोने में मुख्यतः मुहाने पर भीड़ भाड़ वाले इलाके क्षेत्र में तथा सस्ती उपभोक्ता वस्तु जैसे सिगरेट, पान पदार्थ जिन्हें खोखा वगैरह हम बोलते हैं वो लगाते हैं। पुरानी वस्तुओं की दुकानें, इन विक्रेताओं द्वारा पुरानी वस्तुओं जिनका पहले ही उपयोग किया जा चुका है उनकी बिक्री की जाती है, जैसे पुस्तकें, कपड़े आदि। तो पुस्तकें ज़्यादा फेमस है पुरानी, ठीक है। आप दिल्ली आप चले जाओ, खान बाज़ार वगैरह जैसे, तो वहाँ पे आपको देखने मिलती हैं। बड़े स्थायी फुटकर दुकानदार, अब जो बड़े स्थायी फुटकर दुकानदार होते हैं ये क्या है, विभागीय भंडार। विभागीय भंडार क्या होते हैं, जैसे एक विभागीय भंडार एक बड़ी इकाई होती है, ठीक है, जो विभिन्न प्रकार के उत्पादों को एक ही छत के नीचे, मतलब एक ही रूफ के नीचे क्या है, बहुत सारे प्रोडक्ट अलग अलग, लेकिन उनके क्या होंगे वो बने होंगे विभाग। तो विभिन्न विभागों में बांटकर बिक्री करती है। इनके द्वारा ग्राहकों को लगभग सभी आवश्यकताओं को पूरा करने की कोशिश की जाती है। इनकी निम्नलिखित विशेषताएं होती हैं। ये शहर के केंद्र में स्थित है, जैसे आप मॉल वगैरह जाते हो तो वहाँ विभाग अंदर विभाग बने होते हैं अलग, तो ये उसी का प्रकार है। ये शहर के केंद्र में स्थित होते हैं और शहर के बीचों बीच केंद्र में स्थित होते हैं ताकि अधिक ग्राहकों की मांग की, की संतुष्टि की जाए, इसलिए ये दूर भी पड़ते हैं। इसके द्वारा ग्राहकों को विभिन्न सुविधाएं जैसे जल पान गृह, विश्राम गृह, टेलीफोन बूथ आदि सुविधाएं प्रदान की जाती हैं। इन्हें संयुक्त पूंजी कंपनी के रूप में स्थापित किया जाता है और ये बहुत बड़ी पूंजी लगाते हैं, इसलिए इन्हें संयुक्त पूंजी कंपनी के रूप में स्थापित किया जाता है। इनका प्रबंध निर्देशक मंडल द्वारा किया जाता है। इनके द्वारा माल को सीधे उत्पादक से क्रय किया जाता है और ये माल को सीधे उत्पादक से क्रय करते हैं तथा ग्राहकों को बेचा जाता है। मतलब इनके बीच वो थोक व्यापारी नहीं होते हैं, डायरेक्ट क्या उत्पादक से खरीदते हैं और उसके बाद में क्या रिटेल में बेचते हैं, जिसके कारण उनके बीच आवश्यक मध्यस्थ उत्पन्न नहीं होते।
इनमें माल का क्रय केंद्रीय व्यवस्था से होता है और जो माल का क्रय होता है वो कहाँ केंद्रीय व्यवस्था से होता है, जबकि विक्रय विभिन्न विभागों के माध्यम से किया जाता है। माल का जो क्रय होगा वो केंद्र मतलब जो मेन होगा व्यक्ति या जो केंद्र में जो मैनेजमेंट या डायरेक्ट जो है मैनेजमेंट टीम वो परचेज करती है, ठीक है। ये उच्च श्रेणी के ग्राहकों की अधिकतम सेवाएं प्रदान करते हैं और ये उच्च श्रेणी के ग्राहकों को अधिकतम सेवाएं प्रदान करते हैं, जिनके लिए मूल्य द्वितीय बात होती है, मतलब जिनके लिए मूल्य द्वितीय बात होती है, भाई उन्हें प्रोडक्ट अच्छा मिलना चाहिए, पैसे की कोई भी चिंता नहीं है, कितना भी चला जाए। तो विभागीय भंडारक लाभ, विभागीय भंडारक क्या है, ये जो ये वो कह रहे हैं जो हम ऊपर पढ़ रहे हैं, इसके लाभ क्या है, ये केंद्रीय स्थलों पर स्थित है। सबसे पहले तो ये केंद्रीय स्थलों पर स्थित होते हैं, जिनके कारण बड़ी संख्या में ग्राहक आकर्षित होते हैं। इनके द्वारा एक ही छत के नीचे विभिन्न वस्तु उपलब्ध कराई जाती हैं, जैसे ग्राहकों की अधिकतम मांगों को संतुष्ट किया जाता है। अब मॉल में ये तो होता है, हम जब जाते हैं ना तो एक चीज़ खरीदनी होती है, हम दस चीज़ खरीद के लेके आते हैं, क्योंकि सारी चीज़ें एक ही जगह हमें मिल जाती हैं। तो हम क्या करते हैं कि बहते चले जाते हैं, ठीक है। <laughs> अक्सर होता है, ये आप खुद इस चीज़ को महसूस करोगे, कभी जाओ और जाते हो तो आप महसूस करते होगे, ठीक है। खरीदने एक चीज़ कहते हैं, खरीद के आप चार चीज़ लेकर के आए। तो इनके द्वारा ग्राहकों को विभिन्न आकर्षक सेवाएं उपलब्ध कराई जाती हैं, जैसे जलपान, गृह विश्राम, टेलीफोन आदि। इनके द्वारा विज्ञापनों आदि पर काफ़ी खर्च किया जा सकता है, जिससे इनकी बिक्री में वृद्धि हो सकती है। ये बड़े पैमाने पर वस्तुओं को बेचने के लिए उत्पादक से क्रय करते हैं, जिससे इन्हें बड़े पैमाने पर परिचालन के लाभ भी मिलते हैं। विभागीय भंडार की सीमा, अब विभागीय भंडार की सीमाएं क्या हैं? इनका आकार बहुत बड़ा होता है, भाई आकार तो बड़ा हो गई क्योंकि बहुत बड़े एरिया में क्या बहुत सारे विभाग बनाए जाते हैं, तो परिणाम स्वरूप ग्राहकों पर व्यक्तिगत ध्यान, तो व्यक्तिगत ध्यान नहीं दे पाते हैं ये लोग, ठीक है। इनके द्वारा अनेक आकर्षक सेवाएं उपलब्ध कराई जाती हैं, जिसके कारण इनका परिचालन लागत काफ़ी अच्छी, काफ़ी अधिक होती है, ठीक है। आकर्षक सेवाएं उपलब्ध कराई जाती हैं जिसके परिचालन लागत काफ़ी अधिक हो जाती है। ऊंची परिचालन लागत व बड़े पैमाने पर कार्य करने के कारण इनकी हानि की संभावना अधिक होती है। ये केंद्रीय स्थलों पर स्थित होते हैं और ये केंद्रीय स्थलों पर स्थित होते हैं, अतः तुरंत आवश्यकता पड़ने पर किसी वस्तु को खरीदना आसान नहीं होता। श्रृंखला भंडार अथवा बहुसंख्यक दुकानें, इस व्यवस्था के अंतर्गत एक जैसी दिखाई देने वाली कई दुकानें देश के विभिन्न भागों में विभिन्न स्थानों पर खोली जाती हैं, जिनको एक ही संगठन चलाता है तथा जिन पर मानकीय एवं ब्रांड की वस्तुएं बेची जाती हैं, जैसे बाटा, रेमंड्स आदि। सो ठीक है, श्रृंखला भंडार हमारी क्या होती है कि जैसे आपने बाटा का शोरूम, रेड चीफ का शोरूम, ये हमारी श्रृंखला भंडार है कि भाई जहाँ भी होगी एक जैसी दुकानें ही होंगी, ठीक है। और क्या है इनका जो है जो इनकी भी परचेज होती है वो केंद्रीय जो मैनेजमेंट होता है वहीं से होती है, ठीक है। तो ये हमारी श्रृंखला भंडार, और श्रृंखला भंडार की विशेषता है कि फुटकर इकाइयों के लिए उत्पादन क्रय करना मुख्यालय केंद्रित, जो मुख्यालय केंद्र है वही परचेज करता है जो फुटकर इकाइयों के लिए। मुख्यालय द्वारा सभी शाखाओं का नियंत्रण, मुख्यालय द्वारा ही सभी शाखाओं का नियंत्रण हो, वस्तुओं का एक ही मूल्य और विक्रय। सबसे अच्छी बात क्या होती है, जहाँ भी इनके शोरूम हो सब पे एक आर्टिकल का एक ही मूल्य होगा, अलग अलग नहीं होगा। प्रधान कार्यालय निरीक्षकों की नियुक्ति करता है। जो प्रधान कार्यालय हो वो निरीक्षकों की नियुक्ति करेगा। श्रृंखला भंडार के अब लाभ क्या है? केंद्रीकृत क्रय अथवा उत्पादन के कारण इन्हें बड़े पैमाने की बचत के लाभ प्राप्त है। इन्हें भी क्या केंद्रीकृत क्रय के कारण और उत्पादन के कारण बड़े पैमाने पर बचत प्राप्त, लाभ प्राप्त होती है। इनके द्वारा सीधे ग्राहकों को वस्तु बेचा जाता है और ये सीधे ग्राहकों को वस्तु बेचता है। वस्तु की बिक्री में मध्यस्थों को समाप्त कर दिया जाता है, थोक व्यापारी जैसे। इनके द्वारा नगद विक्रय किया जाता है, अतः अच्छा इसमें उधार नहीं होता है, सुपर मार्केट हो गए, ये हो गए, इनमें नगद ही विक्रय किया जाए, अशोध्य ऋण की संभावना बिल्कुल नहीं होती है। यदि वस्तुओं की मांग एक स्थान पर नहीं होती तो उन्हें इस स्थान पर भेज दिया जाता है जहां उनकी मांग होती है। एक दुकान अगर हानि पूर्ति दूसरी दुकान के लाभ से हो जाती है, अगर कोई एक दुकान पर लॉस हो रहा है तो हमारी और जो दस दुकान उनसे पूर्ति हो जाएगी, संगठन का कुल जोखिम कम हो जाता है। क्रय का केंद्रीयकरण, मध्यस्थों की समाप्ति, बड़े पैमाने पर बिक्री आदि के कारण परिचालन लागत कम होती है। ठीक है, तो जो क्रय केंद्रीयकरण होता है मध्यस्थों की समाप्ति के और बड़े पैमाने पर जो बिक्री होती है इस कारण परिचालन लागत कम हो जाती है। श्रृंखला भंडार की हानियाँ क्या है? इन दुकानों द्वारा सीमित वस्तुओं में व्यापार किया जाता है। ठीक है, सबसे पहले तो सीमित वस्तुओं में व्यापार किया जा रहा है, अतः उपभोक्ताओं को चयन के सीमित अवसर, सीमित वस्तुओं में चयन के सीमित अवसर मिले। इनके अंतर्गत कार्यरत कर्मचारियों को प्रधान कार्यालय से प्राप्त आदेशों का पालन करता है। जो भी इन्हें सेंट्रल जो ऑफिस है वहाँ से जो इन्हें आदेश मिलेंगे उसका पालन करना पड़ेगा, जिससे इनकी पहल क्षमता समाप्त हो जाती है। ठीक है, प्रेरणा तथा पहल क्षमता के अभाव में कर्मचारियों में उदासीनता आ जाती है, जिससे व्यक्तिगत सेवा का अभाव हो जाता है। इन दुकानों में बेची जाने वाली वस्तुओं की मांग में यदि कमी आ जाए तो संगठन को भारी हानि हो सकती है, क्योंकि केंद्रीय भंडार में बड़ी मात्रा में बिना बिका माल बच जाता है। ठीक है, अगर इन दुकानों में बेची जाने वाली वस्तुओं की मांग में कमी आ जाए तो इनका माल बच जाएगा, जो केंद्रीय जो भंडार होगा उसमें बड़ी मात्रा में बिना बिका माल बचा रहेगा। डाक आदेश व्यवसाय, ये ऐसे फुटकर व्यापार व्यवसाय होते हैं जो डाक द्वारा वस्तुओं का विक्रय करते हैं। इस प्रकार के व्यापार में विक्रेता तथा क्रेता का प्रत्यक्ष व्यक्तिगत संपर्क नहीं होता है। जो हम कह सकते हैं जो आजकल हम ऑनलाइन परचेज करते हैं उसकी बात की जा रही है। व्यापारी अखबारों तथा पत्रिकाओं में विज्ञापन, परिपत्र, अनुसूची के माध्यम से विक्रेताओं से संपर्क स्थापित करते हैं। विज्ञापन में वस्तुओं से संबंधित सभी सूचनाएं दी जाती हैं, जैसे मूल्य, सुपुर्दगी की शर्त आदि। ठीक है, इसके अंतर्गत भुगतान प्राप्ति के निम्नलिखित विकल्प होते हैं। भुगतान प्राप्ति निम्नलिखित हमारे पास विकल्प होते हैं। वस्तुओं का मूल्य दे डाक के माध्यम से भेजा जाता है। जो वस्तुओं का मूल्य दे वो डाक के द्वारा भेजा जाता है, जिसमें भुगतान प्राप्ति के बाद ही माल को ग्राहकों को दिया जाता है। इसमें प्रीपेड पेमेंट हमें करना पड़ता है, उसके बाद ही माल हमें मिल पाता है। ग्राहकों को अग्रिम रूप से पूर्ण भुगतान करने को कहा जाता है। जो अग्रिम रूप से मतलब एडवांस भुगतान करना पड़ता है, ठीक है, तभी माल उन्हें सेंड किया जाता है। माल को बैंक के माध्यम से भेजा जाता है तथा पूर्ण भुगतान के बाद ही माल ग्राहक को सुपुर्द किया जाता है। डाक आदेश व्यवसाय को लाभ।
इसके अंतर्गत भवन तथा अन्य आधारगत ढांचे पर भारी व्यय की आवश्यकता नहीं होती और इसमें किसी भी तरीके से बिल्डिंग वगैरह या उस पर क्या है, भारी मात्रा में पूंजी खर्च करने की जरूरत नहीं पड़ती। इसमें कम पूंजी में ही व्यापार हमारा प्रारंभ हो जाता है। इस व्यवसाय में विक्रेता तथा क्रेता के बीच मध्यस्थों की आवश्यकता नहीं होती, जिससे दोनों को लाभ होता है। ठीक, डाक द्वारा केवल नगद आधार पर ही माल बेचा जाता था, अशोध्य ऋण की संभावना नहीं होती। और जहाँ पर भी केवल कैश बेसिस अगर हम बिजनेस कर रहे हैं तो वहाँ अशोध्य ऋण हमारे बैड डेट्स नहीं होते हैं। ठीक है, ये सबसे अच्छी बात होती है। इस पद्धति से हर उस क्षेत्र तक माल भेजा जा सकता है जहाँ डाक सेवाएं, और हम वहाँ तक रीच कर सकते हैं जहाँ तक क्या है पोस्ट सर्विसेज या कोरियर सर्विसेज होती हैं, वहाँ तक हम रीच कर सकते हैं। इसके अंतर्गत ग्राहकों को उनके घर पर माल की माल की माल की सुपुर्दगी की जाती है, जो कि उनके लिए सुविधाजनक होता है। ठीक है, तो और आपके मतलब डोर पर ही जाके, बिल्कुल दरवाजे पर ही जाके आपको क्या है सुपुर्दगी दे दी जाती है, जो ये काफ़ी सुविधाजनक रहता है। डाक सेवा, डाक आदेश व्यवसाय की सीमाएं क्या हैं? इस व्यवसाय के क्रेता तथा विक्रेता के बीच व्यक्तिगत संपर्क नहीं होता है। ठीक, क्रेता और विक्रेता में व्यक्तिगत संपर्क नहीं होता है इस व्यवसाय में, जिससे उनके बीच भ्रम अथवा अविश्वास पैदा होने की संभावना रहती है। कभी कभी होता है ना, माल मंगाया कुछ आगे जाता है और रिटर्न करने में दिक्कत होती है, तो वो यही मतलब दिक्कतें हमें फेस करनी पड़ती हैं। इस प्रणाली में ग्राहकों को उधार सुविधा उपलब्ध नहीं होती और इसमें उधार सुविधा नहीं होती है। डाक द्वारा व्यवसाय में ग्राहकों को सूचित करने के लिए विज्ञापन और अन्य प्रवर्तन विधियों पर बहुत अधिक व्यय करना पड़ता है। इसमें क्या है, डाक द्वारा व्यवसाय में ग्राहकों को सूचित करने के लिए विज्ञापन और अन्य प्रवर्तन पर बहुत ज़्यादा खर्च करना पड़ता है। डाक द्वारा आदेश प्राप्त करने तथा उनके क्रियान्वयन में अधिक समय लगता है। इस प्रणाली में बिक्री के बाद की सेवाएं प्रदान की जाती हैं। इसमें क्या है, बिक्री के बाद की सेवाएं प्रदान की जाती हैं, जो कि ग्राहकों की संतुष्टि के लिए बहुत महत्वपूर्ण होती हैं। जब आप माल खरीद लेते हैं उसके बाद आपको क्या है, वेरिफिकेशन की कॉल आता है, तो वो यही है कि ग्राहक की संतुष्टि के लिए क्या आपको वेरिफिकेशन कॉल वगैरह की जाती है। इस प्रकार के इस प्रकार के व्यापार में बेईमान व्यापारियों द्वारा धोखा दिए जाने की अधिक संभावना रहती है। कहने इस प्रकार जो व्यापारी हैं भाई, जो बेईमान किस्म के कुछ इस तरीके के फ्रॉड जो या स्कैम चलाते हैं, तो इसकी संभावना इसमें ज़्यादा रहती है अगर आपको नॉलेज नहीं है इस इस तरीके के व्यापार के कैसे इससे हमें क्या है परचेज करना है। तब डाक आदेश व्यापार की सफलता डाक सेवाओं पर निर्भर करती है, और जो डाक आदेश व्यापार है इसकी सफलता भाई हमारी कोरियर सर्विस पे ही डिपेंड करेगी। ये पता लगा जो हमने टाइम पीरियड दिया उसके अंदर अगर माल हमने डिलीवर नहीं किया तो फिर हमारा धीरे धीरे क्या है गुडविल खत्म होती चली जाएगी। यदि डाक सेवाएं प्रभावी ना हो तो ये व्यवसाय सफल नहीं हो और व्यवसाय हमारा क्या है एक दिन बंद हो जाएगा। जब इस तरीके से अगर होगा तो विक्रय मशीनें, ये सिक्कों से चलने वाली मशीनें होती हैं जिनके द्वारा दूध, सॉफ्ट ड्रिंक, समाचार पत्र आदि की बिक्री की जाती है। इस अवधारणा का नवीनतम उदाहरण ऑटोमेटिक टेलर मशीन एटीएम है, जिसकी सहायता से बिना बैंक गए बिना बैंक गए किसी भी समय पैसे निकाले जा सकते हैं। इन मशीनों की सहायता से कम मूल्य की एक समान आकार और भार की वस्तुओं को बेचा जा सकता है, लेकिन ऐसी मशीनों को लगाने पर प्रारंभिक व्यय तथा इनके रख रखाव तथा मरम्मत पर भारी व्यय करना पड़ता था। ग्राहक वस्तु को क्रय करने से पहले उसका निरीक्षण नहीं कर सकते। तो सबसे पहली बात तो ये कि भाई इसमें भारी हमें क्या है इन्वेस्टमेंट करना पड़ता है, रख रखाव मरम्मत पे बहुत ध्यान देना पड़ता है। दूसरा, ग्राहक के लिए क्या है कोई भी चीज़ फिजिकल उसे टच करके या पहले नहीं देख सकता है। ठीक है, आंतरिक व्यापार में प्रयोग होने वाले प्रमुख प्रपत्र। बीजक, बीजक आप जानते हैं इनवॉइस, उधार क्रय के लिए विक्रेता से प्राप्त खरीदे गए माल के विवरण को बीजक कहते हैं, ठीक है। बीजक में विक्रेता का नाम, पता, खरीदे गए माल का लिखा होता है, इसे बिल या मीमो भी कहते हैं, ठीक है, मेमो, बिल या मेमो भी कहते हैं। तो बीजक जिसे आप कहते हैं इनवॉइस, ठीक है। प्रोफार्मा ऑफ बीजक, प्रोफार्मा ऑफ बीजक क्या होता है, एक एस्टीमेट होता है, ठीक है, कि माल खरीदने से पहले डिटेल कुछ भी मांगी जाती है उसे हम कहते हैं प्रोफार्मा बीजक। प्रेषक द्वारा प्रेषणी को भेजे गए माल के विवरण को प्रोफार्मा बीजक कहते हैं। इसके अंदर माल की मात्रा, मूल्य, किए गए खर्चों की जानकारी दी जाती है, क्योंकि प्रेषक बिक्री नहीं है ना ही प्रेषणी क्रेता, ये केवल सूचना है, मैंने कहा ना एस्टीमेट है, इसे आंतरिक बीजक भी कहते हैं, इंटरिम इनवॉइस भी कहते हैं। डेबिट नोट, इसका अभिप्राय ऐसे पत्र या नोट से है जो क्रेता द्वारा विक्रेता को यह सूचित करने के लिए भेजा जाता है कि उसका खाता पत्र में लिखी गई राशि से माल वापस करने के कारण डेबिट कर दिया जाए, जैसे हम डेबिट नोट बोलते हैं, ठीक है। जो माल जब वो जो पर्चे वापस करेगा तो उसके लिए हम क्या डेबिट नोट बनाते हैं। क्रेडिट नोट जब क्या सेल, सेल पे हम बनाते हैं, इसका अभिप्राय ऐसे पत्र या नोट से है जो विक्रेता द्वारा क्रेता को यह सूचित करने के लिए भेजा जाता है कि उसका खाता पत्र में लिखी गई राशि से उसका माल वापसी का दावा स्वीकार करते हुए क्रेडिट कर दिया गया है। इसकी दो प्रतियां तैयार की जाती हैं, एक क्रेता को भेजते हैं, दूसरी अपने कार्यालय में रखते हैं। ये क्रेडिट नोट होता है, ठीक है, मतलब डेबिट नोट और credit note, purchase return, sales return जो हमारा इसी टाइप के। उसके बाद में कह रहे हैं उसी के पे बनाए जाते हैं ये। वाहन रसीद, इसका अभिप्राय एक ऐसी रसीद से है जो माल को एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजने के लिए यातायात कंपनी द्वारा माल की स्वीकृति हेतु जारी की जाती है, बिल्टी वगैरह भी हम कह सकते हैं इसे। रेलवे रसीद, इसका अभिप्राय एक ऐसी रसीद है जो माल को एक स्टेशन दूसरे स्टेशन भेजने के लिए, ये भी हमारी रेलवे रसीद, रेलवे बिल्टी कह सकते हैं इसे, ठीक है, भेजने के लिए द्वारा माल की स्वीकृति हेतु जारी की जाती है। व्यापारिक मदें, व्यापार में प्रयोग होने वाली मुख्य मदें, सुपुर्दगी पर नकदी, इसका अभिप्राय व्यापार के उस प्रकार से जिसके अंदर माल का भुगतान सुपुर्दगी के समय किया जाता है। माल के जो माल जब हमें मिलेगा उस समय क्या भुगतान किया जाएगा, ठीक है। जहाज पर मूल्य, इसका अभिप्राय क्रेता विक्रेता के मध्य होने वाले उस अनुबंध से है जिसमें माल के वाहन तक सुपुर्दगी देने के सारे व्यय विक्रेता द्वारा वहन किए जाते हैं। जो जहाज का मूल्य कह रहे हैं इसमें जो सुपुर्दगी देने तक जो भी सारे खर्च होंगे वो किसके होंगे, विक्रेता द्वारा किए जाएंगे। लागत, बीमा, भाड़ा, इसका विवरण व्यापारिक व्यवहार में प्रयोग होने वाली उस मद से है जिसके अंतर्गत वस्तुओं के मूल्य में केवल लागत नहीं बल्कि बीमा, भाड़ा व्यय भी शामिल। तो रास्ते में अगर माल टूट जाए, फूट जाए, है, मतलब एक्सीडेंट हो गया, कुछ हो गया, तो उसका लॉस क्या है, जो बीमा कंपनी है वो भरेगी। ई, ई बा ओ ई, ई बी ओ ई जो हमारा होता है, इसका अभिप्राय पेज के नीचे लिखा रहता है। अभिप्राय उस मद से है जिसका प्रयोग प्रपत्रों में यह कहने के लिए किया जाता है कि जो गलती हुई और जो चीज़ें छूट गई उन्हें भी ध्यान में रखा जाएगा, ठीक है। तो ये था। अब आंतरिक व्यापार के प्रोत्साहन में chamber of commerce and industry की भूमिका क्या है, chamber of commerce and industry क्या है, ये जो है हमारे जो बिजनेस से रिलेटेड जितने भी कुछ भी जो नई अमेंडमेंट आते हैं या कुछ भी सूचनाएं होती हैं वो क्या है, बिजनेसमैन को क्या कराती है, नॉलेज में कराती है, उन्हें उन चीज़ों से अवगत कराती है। तो chamber of commerce and industry विभिन्न उद्योगों तथा व्यापारों से जुड़े लोगों स्वैच्छिक संगठन है, ठीक है। एक संगठन विभिन्न क्षेत्रों राष्ट्रों में रहने वाले पेशेवर विशेषज्ञ जैसे चार्टेड अकाउंटेंट, ब्रोकर, बैंकर्स भी इसके सदस्य हैं। इसके मुख्य उद्देश्य है व्यावसायिक समुदाय के हितों की देखरेख करना। जो अब इसका जो मुख्य उद्देश्य है व्यावसायिक समुदाय के हितों की देखरेख करना कि जो व्यवसायी जो व्यवसाय करते हैं व्यवसायियों के साथ कुछ भी गलत अनुचित ना हो। तो क्षेत्रीय स्तर पर और राष्ट्रीय स्तर पर, क्षेत्रीय स्तर पर भी और राष्ट्रीय स्तर पर भी उद्योग और वाणिज्य के विकास को बढ़ावा देना और मेन जो है बस वाणिज्य विकास को बढ़ावा देना। इसके मुख्य कार्य निम्न, इसके मुख्य कार्य क्या है, ये संघ समय समय पर व्यवसाय तथा अर्थव्यवस्था के अधिक आंकड़े एकत्रित करते हैं तथा आंकड़ों के आधार पर अनेक सूचनाएं सदस्यों को प्रदान करते हैं। ये अपने सदस्यों को विभिन्न प्रकार की तकनीकी, कानूनी और अन्य महत्वपूर्ण सूचनाएं सलाहें देते हैं। जो इनके सदस्य होते हैं उन्हें तकनीकी, कानूनी सभी प्रकार की सूचनाएं सलाहें देते हैं। ये व्यावसायिक समुदाय के हितों को प्रोत्साहन देने के लिए औद्योगिक मेले या प्रदर्शनी या वर्कशॉप आयोजित करते हैं। ये क्षेत्रीय औद्योगिक तथा आर्थिक विकास के मामले में सरकार को सलाह भी देते हैं। जो क्षेत्रीय औद्योगिक या आर्थिक विकास के मामले में सरकार को सलाह भी देते हैं या प्रवक्ता के रूप में भी काम करते हैं उनके। ये अपने सदस्यों के शिक्षण तथा प्रशिक्षण की व्यवस्था भी करते हैं। अपने सदस्यों के शिक्षण प्रशिक्षण मतलब क्या है ना, जो वर्कशॉप वगैरह भी कराते हैं। ये निर्यातकों को उद्गम स्थान पर ही प्रमाण पत्र जारी करते हैं। उद्गम मतलब उसी स्थान पर प्रमाण पत्र जारी कर देते हैं निर्यातकों को जो एक्सपोर्ट इंपोर्ट करते हैं। ये सरकार के सक्षम व्यावसायिक समुदाय के प्रवक्ता के रूप में कार्य करते हैं। मैंने अभी बताया था आपको, समुदाय की आवश्यकताओं तथा शिकायतों को सरकार के समक्ष प्रस्तुत करते हैं, ठीक है। सम्मेलनों व सेमिनारों के आयोजन द्वारा ये सदस्यों को विचारों के आदान प्रदान के लिए मंच प्रदान करते हैं। जो सम्मेलन होते हैं, सेमिनार होती हैं, आयोजन होते हैं द्वारा सदस्यों के विचारों के आदान प्रदान के लिए मंच प्रदान करते हैं। ये व्यापार एवं उद्योग में होने वाले झगड़ों का मध्यस्थता द्वारा निपटारा करते हैं। जो व्यापार में होने वाले जो झगड़े होते हैं उनके ना मध्यस्थता कराते हैं, निपटारा कराने का प्रबंध भी करते हैं। तो I hope friend आपको चैप्टर आज समझ में आया होगा। और जाने से पहले प्लीज़ लाइक शेयर करना ना भूलें। और न्यू वीडियो में हम न्यू चैप्टर के साथ और Class 11th का लास्ट चैप्टर रह गया हमारा, वो डिस्कस करेंगे। तो बने रहिए हमारे साथ। और अगर अच्छा लगता है आपको तो वीडियो को ज़रूर शेयर किया करें। Thanks for.